JTC holidays प्रस्तुत करता है Kashmir bus package. Package 12 nights और 13 डेज का है। package में शामिल डेस्टिनेशंस हैं जोधपुर, अमृतसर, श्रीनगर, कटरा, वैष्णो देवी और बीकानेर। गुजराती, पंजाबी और जैन भोजन। Two by two AC, non AC sleeper bus. प्रतिदिन एक पानी की बोतल प्रति सीट। hotel में ठहरें पर फैमिली। यात्रा के दौरान नाश्ता, यात्रा के दौरान दोपहर का भोजन, यात्रा के दौरान रात का भोजन, यात्रा के दौरान मिठाई। बस राजकोट से सुबह छह बजे, सूरत से सुबह छह बजे, बड़ौदा से सुबह दस बजे, अहमदाबाद से दोपहर बारह बजे रवाना होगी। रात्रि रोकान जोधपुर में। डे टू जोधपुर में उमेद भवन पैलेस राजस्थान की विरासत का एक शानदार नमूना है और नए जोधपुर का प्रतीक है। तत्कालीन जोधपुर शाही परिवार का घर और वर्तमान में दुनिया का छठा सबसे बड़ा निजी आवास है। रात की यात्रा अमृतसर के लिए प्रस्थान। डे थ्री अमृतसर में अटारी वाघा सीमा पर ध्वजारोहण समारोह एक दैनिक सैन्य अभ्यास है जिसका भारत और पाकिस्तान के सुरक्षा बलों ने संयुक्त रूप से उन्नीस सौ उनसठ से पालन किया है। इस अभ्यास में विस्तृत और तेज नृत्य जैसे युद्धाभ्यास और पैरों को जितना संभव हो उतना ऊपर उठाना शामिल है, जिसे रंगीन के रूप में वर्णित किया गया है। स्वर्ण मंदिर भारत के पंजाब राज्य के अमृतसर शहर में स्थित एक गुरुद्वारा है। यह सिख धर्म का प्रमुख आध्यात्मिक स्थल है। जलियांवाला बाग एक ऐतिहासिक उद्यान और राष्ट्रीय महत्व का स्मारक है जो अमृतसर में स्वर्ण मंदिर परिसर के करीब है, जो घायल और मारे गए लोगों की स्मृति में संरक्षित है। रात्रि रोकान अमृतसर में। डे फोर अमृतसर से प्रस्थान। देर रात श्रीनगर में आगमन। रात्रि रोकान श्रीनगर में। डे फाइव श्रीनगर में। डल श्रीनगर में एक झील है। यह एक शहरी झील है जो जम्मू और कश्मीर की दूसरी सबसे बड़ी झील है। शिकारा एक प्रकार की लकड़ी की नाव है। शिकारा विभिन्न आकारों के होते हैं और परिवहन सहित कई उद्देश्यों के लिए उपयोग किए जाते हैं। निशात बाग डल झील के पूर्वी किनारे पर बना एक मुगल उद्यान है। यह कश्मीर घाटी का दूसरा सबसे बड़ा मुगल उद्यान है। शालीमार बाग श्रीनगर में एक मुगल उद्यान है जो डल झील के उत्तर पूर्व में एक चैनल के माध्यम से जुड़ा हुआ है। चश्मे शाही मुगल बादशाह शाहजहां के गवर्नर अली मर्दन खान द्वारा 1632 ईस्वी में एक झरने के आसपास निर्मित मुगल उद्यानों में से एक है।
कश्मीर में छह मुगल उद्यानों को कश्मीर सांस्कृतिक परिदृश्य के एक अभिन्न अंग के रूप में भी देखा जा सकता है। नेहरू गार्डन श्रीनगर में एक बगीचा है जिसे उन्नीस सौ सतासी में स्थापित किया गया था। इसे भारत के पहले प्रधानमंत्री की याद में बनाया गया था। कश्मीर में खरीदारी। रात्रि रोकान श्रीनगर में। डे सिक्स श्रीनगर में। गुलमर्ग बारामूला जिले में एक शहर, हिल स्टेशन, लोकप्रिय स्कीइंग डेस्टिनेशन और अधिसूचित क्षेत्र समिति है। खिलनमर्ग जम्मू कश्मीर की एक छोटी सी घाटी है जो गुलमर्ग से लगभग 6 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। गुलमर्ग गोल्फ क्लब गुलमर्ग के एक घास के मैदान में एक सार्वजनिक गोल्फ कोर्स है। समुद्र तल से 2650 मीटर की ऊंचाई पर स्थित गोल्फ कोर्स दुनिया का दूसरा सबसे ऊंचा ग्रीन गोल्फ कोर्स है। एशिया की सबसे बड़ी और सबसे ऊंची और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी और दूसरी सबसे ऊंची केबल कार परियोजना गुलमर्ग गोंडोला गुलमर्ग में शीर्ष आकर्षण है। एक घुड़सवारी घोड़ा एक घोड़ा है जिसका उपयोग घुड़सवारों द्वारा मनोरंजन या परिवहन के लिए किया जाता है। रात्रि रोकान श्रीनगर में। डे एट श्रीनगर में। सोनमर्ग जम्मू और कश्मीर के गांदरबल जिले में स्थित एक हिल स्टेशन है। यह गांदरबल टाउन से लगभग बासठ किलोमीटर और राजधानी श्रीनगर से 80 किलोमीटर उत्तर पूर्व में स्थित है। रात्रि रोकान श्रीनगर में। डे एट श्रीनगर में। लिदा कश्मीर घाटी में स्थित तिहत्तर किलोमीटर लंबी नदी है। यह कोलाहोई ग्लेशियर से निकलती है। पहलगाम उत्तर भारतीय राज्य जम्मू और कश्मीर में एक हिल स्टेशन है। पहाड़ी रास्ते उत्तर पूर्व में अमरनाथ गुफा मंदिर तक जाते हैं, जो एक हिंदू तीर्थस्थल है। रात्रि रोकान कटरा में। डे नाइन कटरा में। वैष्णो देवी हिंदू माँ देवी की एक अभिव्यक्ति है। वैष्णवी का निर्माण पार्वती, लक्ष्मी और सरस्वती की संयुक्त ऊर्जा से हुआ था। रात्रि रोकान कटरा में। डे टेन बीकानेर के लिए प्रस्थान। रात की यात्रा बीकानेर के रास्ते में। डे इलेवन बीकानेर में। बीकानेर एक ऐसा शहर है जिसका निर्माण स्वयं एक विशाल किले के चारों ओर किया गया है। शहर और उसके आसपास के किले भव्य दर्शनीय स्थल बनाते हैं। करणी माता मंदिर बीकानेर से 30 किलोमीटर दूर दाशनोक में करणी माता को समर्पित एक हिंदू मंदिर है। इसे चूहों का मंदिर भी कहा जाता है। मंदिर लगभग पच्चीस हजार काले चूहों और कुछ सफेद चूहों के लिए प्रसिद्ध है जो जीवित रहते हैं। रात्रि रोकान बीकानेर में। घर वापस। JTC holidays private limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।